हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ई एम आई I P O यानी electronics mart India limited IPO के बारे में। एक धमाकेदार कंपनी आपको आती हुई देखने को मिल रही है वापस से, और कह सकते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट के बारे में काफ़ी चर्चाएं हो रही है। तो इस वीडियो में हम इसका डिटेल, अ, में बात करेंगे, इस कंपनी का प्लस क्या है, इस कंपनी के माइनसेस क्या है, वो भी आपको इस वीडियो में पता चलेगा। और आखिर में बात करेंगे वेदर टू अप्लाई और नॉट। तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो पूरा देखिएगा दोस्तों। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो friends, electronics mart India limited 4 अक्टूबर से 7 अक्टूबर के बीच में ये इशू जो है वो खुलता हुआ देखने को मिलेगा। दोस्तों 1980 में ये कंपनी का कार्यरत थी और अगर आप कंपनी को देखेंगे तो ये याद रखिएगा भारत की चौथी largest consumer durable electronics retailer brand है इंडिया के अंदर। तो कंपनी के बारे में अगर बात करें तो कंपनी जो है वो डाइवर्सिफाइड रेंज रखती है प्रोडक्ट्स की। इनका मेनली दोस्तों जो फोकस है वो लार्ज अप्लायंसेस पे है। किन किन पे, ए सीज हो गए, टीवीज हो गए, वॉशिंग मशीन्स, रेफ्रिजरेटर्स, उन सब का ये काम करती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लार्ज अप्लायंसेस मिलते हैं, छोटे अप्लायंसेस भी मिलते हैं जैसे मोबाइल, स्मॉल अप्लायंसेस, IT और अदर्स का काम भी करती है। कंपनी के पास कुल मिलाकर 6000 एस के यूज़ है। एस के यूज़ यानी स्टॉक कीपिंग यूनिट्स, जो सारे प्रोडक्ट जो कैटेगरीज है करीबन 70 कंज्यूमर ड्यूरेबल और इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड्स जो है वो आपको कंपनी के पास मिल जाएंगे। तो बेसिकली ई एम आई है क्या, इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया। दोस्तों यहाँ पे आपको अलग-अलग ब्रांड्स के भी सारे जो, अ, कह सकते हैं, जैसे मोबाइल ले लीजिए तो अलग-अलग ब्रांड का जो मोबाइल है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। एक तरीके से आप मान लीजिए कि ये एक पूरा मार्ट जो लिखा हुआ है, देखिए नाम इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट, जैसे फॉर एग्जांपल एक डी मार्ट है, राइट। डी मार्ट में आपको अलग-अलग ब्रांड्स की सब चीज़ें मिल जाती है ना, वैसे ही यहाँ पर भी आपको मिल जाता है, जस्ट वो इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान मिलता है, राइट। तो आप कह सकते हैं एक दुकान है अगर हम हिंदी में कहें तो सिंपल भाषा में, राइट। अब कंपनी के बिजनेस मॉडल को आप समझिए, बिजनेस मॉडल आखिर है क्या। तो एक तो है दोस्तों इनका ओनरशिप मॉडल। ओनरशिप मॉडल क्या है कि जो कंपनी ये जहाँ पे भी अपना इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट लगाते हैं वहाँ पे खुद की प्रॉपर्टी लेते हैं जिसमें लैंड और बिल्डिंग आ जाती है जो खुद ओन करते हैं। लीज रेंटल पे भी लेते हैं, ऐसा नहीं कि सभी खुद ओन करते हैं, लीज रेंटल पे भी लेते हैं, लेकिन इनका हमेशा जो दोस्तों लीज होगा वो लॉन्ग टर्म लीज एग्रीमेंट होता है। शॉर्ट टर्म लीज में ये विश्वास नहीं रखते हैं। अगर आप देखेंगे कंपनी का टोटल 99 स्टोर्स है कंपनी जो ऑपरेट करती है, इसमें से 8 स्टोर्स जो है वो कंपनी के ओन है और 85 जो है वो under long term lease rental model पे। यानी जो कंपनी है वो किस मॉडल पे चलती है, एक तो लीज और ओनरशिप में 8 खुद रखती है अपने पास और 85 आपको देखने को मिलेगा जो मेनली है वो लीज पर है, जिसमें आपको देखने को मिलेगा जो इनका, अ, टाइम रहता है वो बहुत लॉन्ग टर्म का रहता है। तो ये दोस्तों इनका कुछ मॉडल है। तो ये तो आप समझ लीजिए कंपनी के 3 चैनल से कुल मिला के एक रिटेल, होलसेल और ई कॉमर्स। ई कॉमर्स यानी इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए, राइट। अब एज ऑफ अगस्त 15 2021 कंपनी के पास 99 स्टोर्स है, जिसमें से 88 जो है वो मल्टी ब्रांड आउटलेट्स है, यानी यहाँ पे आपको मल्टी ब्रांड्स मिल जाएंगे। 11 कुछ एक्सक्लूसिव भी रखते हैं ये।
रेवेन्यू की अगर बात करें तो कंपनी का जो रिटेल चैनल है वो करीबन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा twenty nine thousand three hundred twelve million देता है, twenty eight thousand nine hundred ninety one point three five million और twenty five thousand eight hundred and one million आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर पैसा बनता हुआ देखने को मिल रहा है। रिटेल हम कंपनी के नंबर्स के ऊपर बाद में आएंगे, लेकिन अभी कुछ और डिटेल में समझ लीजिए। होलसेल, होलसेल दोस्तों अगर आप देखेंगे कंपनी का जो बिजनेस है वो भी काफ़ी बढ़िया चलता हुआ देखने को मिलता है। मेनली आंध्रा और तेलंगाना के रीजन्स में आपको देखने को मिलेगा इनका होलसेल का जो है, जो करीबन 530.53 मिलियन का कंट्रीब्यूशन देता हुआ देखने को मिला था 2021 में। ई कॉमर्स, अब ई कॉमर्स देखिए धीरे धीरे करके ग्रोथ दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है और वही आपको साफ साफ नजर आएगा कि 2019 में कंपनी की जो ई कॉमर्स से सेल आई थी वो 212.75 मिलियन की थी, उसके अगले साल हो गई 280.11 मिलियन, और अब अगर आप 2021 का डेटा देखेंगे तो four four, four hundred and forty four point five seven million जो है वो कंपनी का ई कॉमर्स से भी पैसा आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो हर चीज़ देखिए धीरे धीरे करके जो है वो ग्रो करती हुई देखने को मिल रही है। अब कुछ कंपनी की अच्छी बातें समझते हैं, कुछ बुरी बातें देखते हैं। तो दोस्तों अब कंपनी की स्ट्रेंथ आप समझिए। कंपनी की स्ट्रेंथ क्या है कि ये दोस्तों भारत की चौथी लार्जेस्ट कंज्यूमर ड्यूरेबल और इलेक्ट्रॉनिक्स रिटेलर है इंडिया के अंदर, जो लीडरशिप पोजीशन है सदर्न इंडिया में mostly. In terms of revenue जो है लगातार आपको देखने को मिलेगा कंपनी का जो रेवेन्यू है वो कंसंट्रेटेड स्टेट्स यानी मेनली दो स्टेट से आता है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से। कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड लगातार इस प्रकार का रहा है कि कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिख रही है, एक स्टेडिली ग्रोथ दिख रही है। जो तिरपन स्टोर्स थे एफ वाई नाइनटीन में 99 स्टोर्स हो चुके हैं 2021 में, और जो पैसा जुटाती हुई देखने को मिल रही है, डेफिनेटली आने वाले समय में और स्टोर्स खुलेंगे। कंपनी का क्लस्टर बेस्ड अप्रोच रहता है। क्लस्टर बेस्ड अप्रोच मतलब कि एक्सपांड करते हैं अपने लगातार स्टोर्स को, जिससे क्या होता है, एक तो सबसे पहली बात कंपनी के स्टोर्स बढ़ जाते हैं, दूसरी बात क्या कि इनका जो जियोग्राफिकल रीच है और मार्केट प्रेजेंस है वो बढ़ता हुआ देखने को मिलता है। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो कंपनी है वो ऑफर करती है varied and cater a lot of users. जो कस्टमर चाहता है, बहुत सारी चीज़ें चाहता है कि वो अंडर वन रूफ ही देख ले, तो वो ये पूरा काम करने में सक्षम है। तो ये दोस्तों कंपनी का सबसे अच्छा पॉइंट है, क्योंकि कंपनी का सात बड़े बड़े लार्ज वेयर हाउसेज है जो स्ट्रेटेजिकली मैनेज क्या करते हैं कि लगातार जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट रहे वो सही रहे, यानी कभी भी स्टॉक कम ना पड़े। तो ये तो देखिए कंपनी की कुछ अच्छी बातें हो गई। अब कंपनी के कुछ रिस्क समझिए। तो देखिए दोस्तों रिस्क क्या है, जो कंपनी है वो डिपेंडेंट है एक्सटर्नल सोर्सेज पे, मतलब इनके जो प्रोडक्ट्स आते हैं वो खुद नहीं बनाती है ना, ये दूसरे से लेती है। तो अगर कुछ डिले होता है, कुछ डिसरप्शन होता है कुछ सप्लाई के अंदर, तो ये एक बहुत बड़ा रिस्क है इस कंपनी के लिए, इसके बिजनेस ऑपरेशंस के लिए, इसके फाइनेंशियल्स के लिए। सेकंड मेन बात, कंपनी का दोस्तों जो रेवेन्यू आ रहा है वो सिर्फ दो स्टेट से मेनली आता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। और जो कंपनी का रेवेन्यू आ रहा है वो कुछ फिक्स नंबर ऑफ ब्रांड से आता है। यानी अगर मान के चलिए कभी फॉर एग्जांपल एक्स ब्रांड से कंपनी जो है वो आपको 100 करोड़ कमाती हुई देखने को मिल रही है और मेनली वो है। अब इस एक्स ब्रांड का दोस्तों कभी दिक्कत आ गई इन्वेंट्री में या फिर कभी सप्लाई में, तो ये जो कंपनी का 100 करोड़ का रेवेन्यू आपको आता हुआ देखने को मिल रहा था, हो सकता है कि 50 करोड़ का ही हो जाए, हो सकता है कि 40 करोड़ का ही हो जाए, हो सकता है कि 20 करोड़ का ही हो जाए। तो ये हमेशा एक रिस्क रहेगा कि अगर कभी वॉल्यूम जो होती है ब्रांड्स जो अपना सामान बनाती है उसकी वॉल्यूम में कमी आ गई तो यहाँ पर कंपनी के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है और उसके प्रॉफिटेबिलिटी, रेवेन्यू सब पे दिक्कत आ सकती है। तीसरी बात क्या है कि दोस्तों ये जो इंडस्ट्री है वो डेफिनेटली इस प्रकार की है कि लगातार नए नए प्लेयर्स आते रहते हैं। लगातार नए प्लेयर्स आते तो कंपनी को अपने कुछ दामों में भी कमी करनी पड़ती है। कॉम्पिटिटिव नेचर है, अब इसको आप पॉजिटिव वे में भी ले सकते हैं कि कंपनी बढ़िया करने की कोशिश करेगी अगर कॉम्पिटिशन है, लेकिन ये हमेशा दोस्तों पॉसिबिलिटी रहती है, थोड़ी बहुत दिक्कतें आती है। चौथा सबसे बड़ी दिक्कत दोस्तों कंपनी के लिए क्या है कि वो लगातार जो न्यू जियोग्राफिक्स में, जियोग्राफीज में अपना एक्सपांशन कर रही है, इससे कंपनी को थोड़े बहुत लॉसेस भी हो रहे हैं और कुछ इनके इन्वेस्टमेंट जो है वो लॉस में जाते हुए नज़र भी आ रहे हैं। तो एक्सपांशन हर बार प्रॉफिटेबिलिटी नहीं होता है, कभी कभार नुकसान भी देके चले जाता है। तो दोस्तों ये कुछ चार थे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कंपनी के जो नेगेटिव नजर आते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स नंबर्स के ऊपर। दोस्तों कंपनी के आप नंबर्स समझिए, जो नंबर्स है वो सारे आपको देखने को मिलेगा करोड़ में ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम लास्ट तीन साल के नंबर्स के ऊपर ध्यान देते हैं तो देखिए कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू की अगर बात करेंगे तो इकतीस मार्च 2021 और इकतीस मार्च 2022 में नंबर्स देखिए, तीन हज़ार दो सौ सात करोड़ का revenue four three five three crore का हो गया। मुनाफा आपको देखने को मिलेगा लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। कंपनी की सर्टेन बोरोइंग्स भी कह सकते हैं कि बढ़ती हुई देखने को मिली है, लेकिन इस क्वार्टर में बोरोइंग्स में कमी आई है। प्रॉफिटेबिलिटी आपको जरूर 103 करोड़ जो देखने को मिल रही थी वो अभी यहाँ पर करीबन 40 करोड़ होती हुई देखने को मिली, बट वो एक क्वार्टरली नंबर से जब पूरे एक साथ नंबर्स निकलेंगे तब पता चलेगा। तो मेनली जो है कंपनी ग्रोथ दिखाती हुई देखने को मिल रही है। सिवाय अगर आप कंपनी का साल भर यानी इकतीस मार्च का ही नंबर देखेंगे तो वो लगातार ग्रोथ पे कंपनी चलती हुई देखने को मिल रही है, लगातार प्रॉफिटेबिलिटी में कंपनी का इंक्रीज आता हुआ देखने को मिल रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं देखिए कुछ नंबर यहाँ पे कंपनी के डिटेल्स के बारे में। तो नाइन फिफ्टी नाइन रुपीज़ का प्राइस बैंड के साथ दोस्तों कंपनी अपना आईपीओ लेके आ रही है, चार से सात अक्टूबर के बीच में खुलेगा। दो सौ चौपन शेयर्स मिलेंगे। ज़रूर एक क्वेश्चन निकल के आता है कि क्या कंपनी का प्राइस बैंड बहुत सही है, तो डेफिनेटली प्राइस बैंड दोस्तों इतना खराब नहीं दिखता है, सही वैल्यूएशंस पे कंपनी लाती हुई देखने को मिल रही है और कंपनी ने जगह छोड़ी है कि अपने इन्वेस्टर्स भी पैसा कमा सके। टोटल दोस्तों 254 शेयर्स मिलेंगे, बुक बिल टाइप का इशू है, बीएसई एनएसई पे लिस्ट होगा और रिटेलर्स को करीबन 35% तक का हिस्सा मिलता हुआ देखने को मिलेगा। कुछ और टेंटेटिव टाइम टेबल के ऊपर बात करें तो देखिए चार से सात अक्टूबर के बीच में खुलेगा, बारह तारीख को अलॉटमेंट है, तेरह तारीख को रिफंड और सत्रह तारीख को दोस्तों इसकी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। एक लॉट के लिए आपको करीबन यहाँ पे fourteen thousand nine hundred eighty six rupees चुकाने पड़ेंगे। आप रिटेल अगर है तो मैक्सिमम थर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं with one lakh ninety four thousand eight hundred eighteen shares. तो अब बेसिकली आंसर क्या है कि वेदर टू अप्लाई और नॉट, तो डेफिनेटली दोस्तों कंपनी बढ़िया है, जगह दिखता है पैसा बनने का और आप बिल्कुल इसको अप्लाई कर सकते हैं। जिस वैल्यूएशन पे कंपनी पैसा लेके आ रही है at the time of thirteen, मुझे लगता है कि कोई दिक्कत वाली नहीं है। थर्टीन टाइम की पी पे जो पैसा ले रही है कंपनी, कोई दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आ रही है।
अभी दोस्तों आप इसकी ग्रे मार्केट भी देखेंगे तो करीबन थर्टी टू रुपीज़ चलती हुई देखने को मिल रही है, यानी ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट का। कई जगह अड़तीस रुपये भी दोस्तों ग्रे मार्केट होती हुई देखने को मिल गई है। तो अनडाउटेडली ग्रे मार्केट भी बहुत पॉजिटिव नजर आती हुई देखने को मिल रही है। एंड I think यहाँ पे ऑलमोस्ट फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट के गेन संभव है। तो बिल्कुल इस आईपीओ के अंदर लगा सकते हैं, बिकॉज ज़्यादा आप मार्केट्स, हमारे मार्केट्स में भी देखेंगे तो इस पर कोई कंपनी लिस्टेड नहीं है जो कर, काम करती है। तो मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया करते हुए देखने को मिल सकती है। एंड डेफिनेटली ये आईपीओ के ऊपर सबकी नज़र होनी चाहिए, इसके ऊपर लगातार डिटेल्स आती रहेगी एंड बिल्कुल इस आईपीओ पर लगाने की सलाह होगी। आप डेफिनेटली कमेंट करके अपना यहाँ पर बताइएगा डिसीजन कि आप अप्लाई करना चाह रहे हैं या नहीं करना चाह रहे हैं, मैं डेफिनेटली वो देखूंगा। Thank you friends for watching this video.